बैतुल जिले के ग्राम कोधर में बिजली का तार गिरने से बड़ा हास्सा हो गया जहां करंट लगने से एक यूवक की मौथ हो गई दरसल 28 वर्षे यूवक वासुदेव अपने आंगन में खड़ा था उसे दुरान बिजली का तार लहराते हुए उस पर गिर गया जिससे पूरे इलाके में हडकंप मज गया गंबी रूप से घायल यूवक को लेकर परीज़न अस्पताल लेकर पहुचे जहां डॉक्टरों की टीम ने उसे म्रद घोशित कर दिया गटना की जानकारी लगते ही मौके पर पहुची चीचोली थाना पुलिस ने मामला दर्सकर जाज शुरू कर दी है अब तो गरवाली ने देखा आसपास आवाज लागा एक दो लोग आये और उने देखा को उसको हाथ में घिसाही घिसाही हाथ मल ना और पैरों से खुनना थोड़ा सा किया उसके बाद दज़चाल हस्पिटर ले गया हस्पिटर ले जाने के बाद दाफ्टर ने मर्द दो कर दिया तर्वार के सभी लोग वो है मतब सोप में है इसलिए उसकी वो देखा नहीं तो सभी लोग परिफान है अब फुली जाच्छ कर रही है और जो यह सब आपके पास सर्व वासुदेव करेंट उदर से वो गाड़ी से आया इदर दुकान से विनपूर से उसके बाद इदर यह रोट के यह गली के पास पहुचा और यह उपर वो लाई नहीं उपर से उसका वायर के तूट के नीचे गिरा था साथ से वो उसमें गाड़ी से जा रहा था तो वो इदर से मौसी ने आवाद लगाई कि मतलब वासुदेव को करंट लग गया गया तो मैं दोड़ कक आया हूँ सुमय हुचानarpान र्वेश करसड़ स fridge था टुट से जए सो जोड़ीन ख़्या जिए सं एनगाई सनी गिरा हूँ से में जटतं उनकि घर के कनिक्टन गया है तो ते गिर्यों था माज़ेंनी तरो घृंड़ी शे सित्व कि ऐख्या आइख में से जयसे था ने पर होस्पितल लेगे उसके जीम में डाल कि हम डाक्टर ने बुल कि कि में खत्म हो लिए से सुरेंद्र बावनी की रिपाइब